कल की 2898 AD बॉक्स ओफिस पर पुश्पा से भीडेगी मेगा बजट फिल्मों का होगा बड़ा नुकसान साउथ की दो बड़ी फिल्म में कल की 2898 AD और पुश्पा 2 को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आई है चर्चा है कि प्रभास की फिल्म कल की 2898 AD बॉक्स ओफिस पर अलुवर्जुन की पुश्पा 2 दरूल के सांट टकरा सकती है अगर ऐसा हुआ तो जाहिर है कि इन दोनों मेगा स्टार की फिल्मों को बड़ा नुकसान भी हो सकता है दरिसल प्रभास की फिल्म कल की पहले बॉक्स ओफिस पर 9 मई 2024 को रिलीज होने की चर्चा थी लेकिन चनिवार को देश में होने वाली लोगशबा चुनाव की तारीक की आयलान की बाद से इसकी डेट्स को आगे बढ़ाने की संभावना है मीडिया रिपोर्ट्स की मताबिक फिल्म को 15 अगस 2024 पर रिलीज करने की तयारी की जारी है जिस दिन पहले से ही अल्लू अर्जुल की फुषपा टू दरूल के रिलीज डेट की घोशना की जा चुकी है अब ऐसे में दोनों सुपरस्टार्स की मेगा बजट फिल्म में एक साथ बॉक्स ओफिस पर भिढ़ने की खबर सामने आ रही है अलाकि मेकर्स की ओर से अभी तक कोई कन्फरमेशन नहीं किया गया है वही इस खबर के सामने आने के बाद से चर्चा है कि डिस्ट्रिब्यूटर कलकी 28980 के मेकर्स को रिलीज के लिए कोई और तारिक तैय करने के लिए जोड़ दे रहे हैं निर्देशक नाग अश्विन के इनिर्देशन में बन रही कलकी 28980 एक साइंस फिक्षन फिल्म है जिसने प्रभास के अलावा दिपिका पादकोन, अमिताब बच्चन, कमल हसन, दिशापतानी, राजी इंद्र प्रशाद और पशुपती जैसे चच्चित सितारे मेह द्व पून भूमिका निभाते हुए दिखाई देंगे, वहीं जब से फिल्म की घोष्ट ना होई है तब से दर्शकों में काफी जादा उत्सा बना हुआ है, वहीं अगर बात करें पुश्पादर रूल की तो आपको बता दें कि पुश्पादर रूल 2021 में आई पुश्पादर इसके बाद से दर्शकों की बीच काफे जादा एक्साइटमेंट बना हुआ है, अब देखना दिल्चस होगा कि बॉक्स ऑफिस पर पुश्पादर राइस और कल की 289880 की भिडंत होगी, या फिर कल की 289880 की रिलेस डेट को लेकर कोई बड़ा एलान किया जाएगा, तो दो